दोस्तों आज की वीडियो पे मैं आप लोगों को Government of India की तरब से आई कुछ नई इंटर्शिप के अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूँ जिससे दोस्तों आप अगर चाहें तो खर बैठेवे भी कर सकते हैं मतलब इंटर्शिप online remote भी available है अगर आपको full time internship करनी है तो आप भी full time internship भी कर सकते हैं और इसमें आपको काफी अच्छा stipend इनके द्वारा offer किया जाने वाला है तो आज की वीडियो में detail में हम इस internship के बारे में जानेंगे वीडियो परसंद आएगी लाइक करिएगा वाट्सप ग्रूप टेलेग्राम ग्रूप से जिनने के लिए link description पे available है जॉइन कर लिजेगा वहाँ पे आपको ऐसे update हमेशा मिलते रहते हैं मैं आपको बता दो दोस्तों ये internship अलग अलग field में available है और इस वज़ा से आप में से किसी भी degree के student इसमें eligible होने वाले हैं तो आप अगर internship की तलाज कर रहे हैं तो ये आपके लिए एक काफी अच्छा हना internship हो सकता है तो चलिए डीटेल में आपको मैं इसके बारे में बताता हूँ पहले तो आपको ये बता दो यार कि internship किस तरह की है मतलब इस internship में क्या क्या टास्क आपको कराए जाने वाले हैं और फिर कैसे apply करना होगा LGBT के बारे में हम जानेगे तो internship यहाँ पर दोस्तो अवेलेबल है digital marketing के उपर graphic design requirement के उपर अब देख सकते हैं digital marketing graphic design requirement content writing के उपर अवेलेबल है ये internship जिसे आप अगर चाहें तो खर बैठे वे कर सकते हैं और काफी अच्छा staff कमा सकते हैं अच्छा दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने के पहले मैं आप लोगों के लिए दो और bonus internship लेकिया हूँ जिसका आप फायदा जरूर उठाएगा जो लोग दोस्तो software से लेटर internship तलास रहे हैं Java और Java script के उपर अभी इना काफी अच्छी internship प्या पोजिटी आई हुई है जिसका फायदा college के going student भी उठा सकते हैं आप पासओर दो उठा सकते हैं दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं Paynet system hiring कर रही है Java intern के रोल के लिए इसपे internship प्लस PPO का offer आपको मिलेगा 25,000 के आजपस आपको staff fund दिया जाएगा फिर full time रोल पर आपको काफी अची salary offer की जाएगी इसके लिए college student के साथ साथ passwords भी apply कर सकते है वहीं पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एक hiring चार दिये flip shop की तरफ से data size intern का ये भी दोस्तों देख सकते हैं इसमें आपको 20,000 रुपय तक का statement offer किया जाएगा और इसमें freshers apply कर सकते हैं और college going student apply कर सकते हैं जावा स्क्रिप्ट की भी internship आई हुई है इन सबके link description पर अविलेबल है आप अगर college going student है internship के तलाज कर रहे हैं तो job अथन आपको test देना है जिसे आपको 100% देने का मौका मिलेगा उसका link description पर आपको मिल जाएगा मैं आपको बता रहे था दोस्तों यहार यहार पर internship update के बारे में तो यह जो internship है बात कर दी जाए हमें कैसे मिलेगी और कहां से हमें यह provide हो रही है तो दोस्तों Delhi commission for protection of child rights DCPCR इनके द्वारा यह internship निखाली गई है government of entity of Delhi Delhi यह आप लोगों के लिए internship लेके आया है और अगर आते हैं तो इसमें apply करने क्या मैं आपको हना सारा process भी बता देता हूं तो यह internship अगर बात कर दी जाए हना कि इसमें क्या करना होगा आपको तो basically दोस्तों child rights के उपर आपको awareness पहलानी होगी उसके उपर digital marketing करनी होगी उसके उपर content design करना होगा उसके उपर social media marketing आपको करनी हो distance होंगे उन्हें हाना यहां पे एक अच्छा कासा staff fund भी इनके द्वारा दिया जाएगा इसके अलावर traveling का जो भी कर्चा होगा तो सारा का सारा दोस्तों यहां पर इनके द्वारा बीयर किया जाएगा कैसे apply करना होगा उस पर भी हम आएंगे और यहां पर आपको और कोई बीडाउट है तो इनके द्वारा एक website एक email का link share किया गया है आप इस email पर mail करके इसे और भी इसके बारे में जान सकते हैं यह internship दोस्तों मैं आपको बता दू कि आप यहां पर फॉर्म फील कर रहे हैं तो यहां पर साब साब लिखा गया है कि ऐसा कोई कंपल सरी नहीं है कि आपको internship बिली जाएगी आप यहां पर जब apply करेंगी इसके आपको shortlist किया गाएगा और लगबग 3 हपते तक का समय लग सकता है जिसके बाद आपको पता चलेगा कि आप shortlist हुए है कि नहीं हुए है हो सकता है कि आपको काफी जल्दी internship करने के लिए बुला ले जाए या फि इसमें open है और हर को इसमें apply कर सकता है इस intensive की में और भी आपको अगर बात बताओ दोस्तों फॉर्म परना तो मैं आपको बताऊंगा ही आपको मैं रूल आलेडी बता चुका हूँ यहां पे दोस्तों जो बताया गया है देखिए आप देख सकते हैं 3000 रुपे आप लोगों है इनसे communicate करके है बात करना पड़ेगा कि आप कितना ज़्यादा यहां पे स्टाइफट कितना आप negotiate कर सकते हैं उस पर depend कर सकता है और करने बाला है अब मैं आपको एक और चीज़ दिखा दूँ दोस्तों कि इनके तोरह जैसे की बताया गया है कि यह internship जो है ना यह internship दोनों आध्यां पर available है और यह internship offline भी available है और online भी available होगा apply करने का लिख आपको description पर मैं दे दूँगा उस पे आपको करना क्या होगा मैं आपको बता दूँ दूस्तों आपकी साथ चुबे share करूंगा ना दूस्तों वो इस तरह का form होगा इसमें आप लोगो complete this form करके option आएगा यह पर इस पर क्लिक कर लिजेगा क्लिक करने के बाद आपके सामने गूगल डॉक का एक form आजाएगा इस गूगल डॉक के form को आपको feel करना है और यहां पर जब आप detail डालेंगे तो आपको email id, name, contact number, type of internship कि आप लोगों को regular full time internship करना है कि part time internship करना यह detail डालना है बाकि जो details आप कोई opportunity बसन दाई होगी तो दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजेगा ताकि सब इसका advantage उठापा है, thank you so much अज़तों